तो अगर हम डिटेल में बात करें system dot out dot print L N hello world, ये क्या है, मतलब सिस्टम इसमें क्या है, आउट क्या है, प्रिंट एल एन क्या है, ये ये syntax क्या है। तो अगर हम बात करें तो सिस्टम जो है सो एक इनबिल्ट Java क्लास है जो कि Java के अंदर पहले से बना रखा है। आउट जो है एक मेथड है, आउट हम लोग मेनली आउटपुट को रिजेंबल करता है, और प्रिंट एल एन एक मेथड है जो आउट के अंदर आता है, वो भी इनबिल्ट, ये सब इनबिल्ट मेथड और क्लासेस हैं जो कि काम आता है insert a new line after printing output. मतलब Learn To Code प्रिंट करेगा और उसके आगे कर्सर आपका यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो system dot out print L N और ये मेथड का ये बॉक्स है जिसके अंदर हमें जो जो भी प्रिंट कराना है वो लिखेंगे। तो Learn To Code एक स्ट्रिंग है तो हम लोग उसको डबल कोट्स के अंदर डाल दिए। डबल कोट्स का बहुत महत्व है, अगर आ, कुछ भी हमें सेम जैसा चाहिए वैसा प्रिंट कराना है तो उसको डबल कोट्स के अंदर डाल दीजिए और सेमी कॉलन से एंड करेंगे। तो ये कंप्लीट प्रिंटिंग syntax है Java के अंदर। आगे बढ़ते हैं। तो प्रिंट कराने के लिए हमारे पास दो मेथड, या तो प्रिंट या तो या फिर प्रिंट एल एन। तो डिफरेंस बस यही है कि ये बस प्रिंट करेगा, Learn To Code मान के चलिए प्रिंट करेगा और कर्सर यहीं पे रहेगा, और प्रिंट एल एन क्या करेगा, Learn To Code प्रिंट करेगा और कर्सर जो है सो नेक्स्ट लाइन चलाएगा, print output and then insert a new line. तो देखिए एग्जाम्पल कुछ अगर देखें हम, system dot out print L N, numbers में ये क्राइटेरिया नहीं, ये स्ट्रिंग थे जहाँ पे हम डबल कोट्स देते थे, नंबर्स में ये क्राइटेरिया नहीं है। अगर नाइन के दोनों तरफ अगर आप डबल कोट्स देते तो नाइन इंटीजर की तरह नहीं, स्ट्रिंग की तरह नहीं, इंटीजर की तरह प्रिंट हो जाएगा, नाइन ही प्रिंट होगा। लेकिन अगर आप टू प्लस टू देते तो यहाँ पे टू प्लस टू प्रिंट नहीं होगा, इंटीजर में ये डबल कोट्स नहीं, अगर डबल कोट्स तो देते तो टू प्लस टू, यहाँ पे टू प्लस टू ही प्रिंट हो जाता। लेकिन अगर डबल कोट्स नहीं है तो ये फोर प्रिंट हुआ है, थ्री इंटू टू सिक्स हुआ है। यहाँ पे नोट करने की सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि double quotes is not use to print in numbers, print करने के लिए नहीं जरूरी पड़ता नंबर्स में। अगर हम डबल कोट्स देते हैं तो क्या होता है, system dot out dot print L N double quote three into two, तो ये जो भी डबल कोट्स के अंदर है सेम चीज़ प्रिंट कर देगा, थ्री इंटू टू। तो ये डिफरेंसेस है। तो ये कुछ बेसिक्स रहा। आगे वाले लेक्चर में हम देखेंगे कमेंट करना, वेरिएबल डिक्लेयर करना, ऑपरेटर्स क्या होते हैं, डेटा टाइप्स क्या होते हैं, तो ये नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे हम।